जब घी सीधी उंगली से नहीं निकल रहा हो तो उंगली टेढ़ी करना ही सही विकल्प बन जाता है। वैसा ही कुछ bangladesh के साथ है। ये देश अब देश नहीं रहा, बल्कि विरोधियों का अड्डा बन चुका है, वो भी भारत विरोधियों का। आप ही बताइए, फिलहाल खालिस्तानी समर्थक और बांग्लादेशियों में क्या अंतर रह गया है? वे वहां कनाडा में हिंदुओं को परेशान एवं मंदिरों की तोड़फोड़ कर रहे, तिरंगे को जलाकर भारत की आलोचना करते हैं। सेम वही हरकत हमें bangladesh में भी देखने को मिल रही है। इतना ही क्या, वहां खालिस्तानी जैसे भारतीय दूतावासों पे हमले की प्लानिंग बनाते हैं, ठीक वैसे ही खबरें अब bangladesh से भी सुनने को मिल रही है। आप ये आर्टिकल देख रहे हैं, इसे जागरण ने पब्लिश किया है और इस आर्टिकल के मुताबिक bangladesh में जो भारत का दूतावास है वो अब बड़े संकट में है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि bangladesh में मौजूद भारत के उच्चायुक्त प्रणय वर्मा ने भारत सरकार को सूचित किया है कि यूनुस की अंतरिम सरकार की तरफ से बार-बार निर्देश जारी होने के बावजूद ढाका में मौजूद भारतीय दूतावास पर हमले की आशंका काफी बढ़ चुकी है, क्योंकि यहाँ आवामी लीग के प्रोटेस्टर बार-बार दूतावास के सामने नारेबाजी करने लगे हैं और हमें सुरक्षा देने के लिए यहाँ मामूली पुलिस भी तैनात नहीं। कहते हैं ढाका में अभी भी बहुत से पुलिस स्टेशन खाली पड़े हैं, विरोधियों के डर से पुलिस अधिकारी काम पे नहीं आ रहे। bangladesh की कानून व्यवस्था एकदम टूट चुकी है, इसीलिए भारतीय दूतावास पर हमले की आशंका काफी बढ़ चुकी है। अब इसी पर भारत के विदेश विभाग ने यूनुस की अंतरिम सरकार को चिट्ठी लिखकर जवाब मांगा है कि हमारे दूतावास और अधिकारियों की सुरक्षा के लिए कोई स्पेशल फोर्स वहां तैनात होगी या नहीं, या कनाडा की तरह ढाका में भी भारतीय दूतावासों पर हमले होते रहेंगे। हमें इस पर तत्काल जवाब चाहिए, वरना हम अपनी ओर से एयरफोर्स भेज के गरुड़ कमांडो हमारे दूतावास के सामने खड़े कर देंगे और हमारे कमांडो अपने लोगों की रक्षा करना बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। भारत सरकार ने मोहम्मद यूनुस पर भी भड़ास निकालते हुए कहा कि आपकी अंतरिम सरकार को गठित हुए अब दो हफ्तों से भी ज़्यादा समय हो चुका है, फिर भी ना दंगे रुक रहे हैं ना ही हिंदुओं पर अत्याचार, और अब तो आपकी पागल जनता सीधे भारतीय दूतावासों पर हमले की प्लानिंग बना रही है, जिसे हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। शायद आपको पता नहीं होगा दोस्तों, लेकिन जब उन्नीस सौ बयानवे में अयोध्या में बाबरी मस्जिद तोड़ी गई थी, तब भी bangladesh की जनता ने भारतीय दूतावास पर हमले की कोशिश की थी। उस समय भारतीय दूतावास पे काफी पथराव हुआ था और जब भारत ने सीएए के तहत बांग्लादेशी रोहिंग्या मुसलमानों को बाहर निकालना शुरू किया तो उस वक्त भी भारतीय दूतावास के सामने प्रदर्शन किए गए थे। हालांकि शेख हसीना की सरकार ने वे प्रदर्शन समय रहते चुप करवाए थे, लेकिन अब सरकार बीएनपी पार्टी की है, इसलिए भारतीय अधिकारियों को हमले का डर सता रहा है। और मुझे तो बहुत कम चांसेस दिख रहे हैं कि यूनुस की सरकार भारतीय दूतावासों को जेड प्लस सिक्योरिटी देगी ही। मेरे हिसाब से तो भारत ने अभी अपने गरुड़ कमांडो bangladesh रवाना कर देने चाहिए, वरना कहीं देर ना हो जाए। जय हिंद। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर करें।